नमस्कार साथियों, दर्शकों, मैं कृति वढेरा जुड़ चुकी हूँ आप सभी के साथ C I T N C R T के लाइव फोन कार्यक्रम में। और आज इस सेशन में हम बात करेंगे हिंदी सब्जेक्ट की और सातवीं कक्षा के लिए ये बात रहेगी, जिसमें जो चैप्टर हम लेने वाले हैं, जो टॉपिक रहेगा वो रहेगा संघर्ष के कारण मैं तुनक मिजाज हो गया। जी, और इस बातचीत को आगे बढ़ाने के लिए जो खास मेहमान आज स्टूडियो में हमारे साथ जुड़े हैं, मैं परिचय कराना चाहूँगी डॉक्टर नीलकंठ नीलकंठ कुमार जी का और sir C I T N C R T के विभाग से हैं। सर नमस्कार, आपका स्वागत है, अभिनंदन है। और इस कार्यक्रम में के बीच में अगर आप सर से कुछ सवाल पूछना चाहें, कुछ मशवरा करना चाहें तो हमारे टोल फ्री नंबर्स डायल करें। नंबर रहेंगे एक आठ शून्य शून्य एक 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 दो छः पाँच और दूसरा नंबर रहेगा एक आठ शून्य शून्य एक एक दो एक नौ नौ। और ईमेल के जरिए भी आप हमसे संपर्क साध सकते हैं। मेल करें C I E T dot Kishore Manch at the rate Gmail dot com. और इस कार्यक्रम की लाइव स्ट्रीमिंग देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल पर जाएं N C E R T official, और वहां भी लाइव चैट बॉक्स में आप कमेंट कर कर अपने सवाल पूछ सकते हैं। तो सर आपके पास आऊंगी और जानना चाहूंगी कि आज का जो बड़ा रोचक सा लग रहा है मुझे पढ़कर ही, संघर्ष के कारण मैं तुनक मिजाज हो गया, तो क्या है ये कहानी और आपने क्यों ही चुना इसको इस आज के इस चर्चा के लिए?
जी। हम्म, आ, धन्यवाद कृति इस कार्यक्रम को प्रारंभ करने के लिए, और सभी दर्शकों का स्वागत है मेरी तरफ से भी।
जी
संघर्ष के कारण मैं तुनक मिजाज हो गया, ये पाठ जो लिया गया है वो एक अलग तरह की विधा होने के कारण आज तक इस प्लेटफॉर्म से हम लोग कविता की बात करते रहे, कहानी की बात करते रहे, कुछ और विधाओं के बारे में भी हमने बातचीत यहाँ पर की है, पर ये एक अलग तरह की विधा है।
जी।
और कृति, इससे आप लोगों का वास्ता ज़्यादा होता होगा, शायद आपने पत्रकारिता जब पढ़ी होगी तब।
जी। जी।
इसको अंग्रेजी में इंटरव्यू कहते हैं और हिंदी में इसके लिए जिस शब्दावली का उपयोग किया जाता है वो है साक्षात्कार।
जी। साक्षात्कार, जी।
तो अगर आप पत्रकारिता के क्षेत्र में हैं तो बगैर साक्षात्कार के आगे बढ़ ही नहीं सकते। और साक्षात्कार जैसे जैसे हम अपने जीवन में आगे बढ़ते हैं विद्यालयी जीवन को छोड़ने के बाद, तो साक्षात्कार का हिस्सा हमारे जीवन में धीरे-धीरे आता चला जाता है। तो इस पाठ का चयन करने के पीछे जो पहला कारण था वो ये था कि एक तो वर्तमान में जो NCERT के द्वारा एकेडमिक कैलेंडर तैयार किया गया है, यह पाठ उस मिजाज के अनुकूल है।
जी।
यह एक कठिन समय है और इस कठिन समय में हमें तमाम चुनौतियों का सामना करते हुए आगे बढ़ना है, अपनी पढ़ाई लिखाई भी करनी है, सेहत भी बनाकर रखना है और सेहत के साथ साथ अपने मानसिक स्वास्थ्य को भी बनाए रखना है।
जी।
इसके लिए बहुत ज़रूरी है कि हम अपने अंदर की प्रेरणा से आगे बढ़ें और धनराज पिल्ले ऐसी ही एक शख्सियत हैं जो हम सब के लिए प्रेरणा का स्रोत बन सकते हैं।
जी।
तो इसलिए इस पाठ का चयन किया गया पहली बात। एक और बात जो मैं कहना चाहूँगा इस पाठ के चयन के पीछे, वो यह कि हमारे आपके सबके जीवन में कहीं ना कहीं से खेल मौजूद है।
जी। जी।
शायद ही कोई बच्चा ऐसा हो, कोई विद्यार्थी ऐसा हो जो खेले कूदे बगैर आगे बढ़ गया हो।
जी।
और खेलने कूदने के कई फायदे बताए जाते हैं और गिनाए जाते हैं। कहा तो ये भी जाता है कि बगैर खेल के आप स्वस्थ रह ही नहीं सकते हैं। और इसीलिए आप देखेंगे कि विद्यालय के कैलेंडर में, विद्यालय के टाइम टेबल में एक कक्षा खेल के लिए अलग से निर्धारित की जाती है, ताकि बच्चे शारीरिक और मानसिक रूप से स्वस्थ बने रहें, तभी वो आगे पढ़ाई कर सकते हैं।
बिल्कुल सर, जी।
तो अभी जो स्थिति है कृति, उसमें कोई विद्यार्थी या कोई बच्चा बाहर जाकर खेल नहीं सकता है।
बाहर नहीं जा रहे हैं, सभी विद्यालय बंद हैं, जी।
तो खेल नहीं सकता है तो कम से कम खेल की बात सुनकर ही खुश हो ले।
बात तो कर सकते हैं, जी।
खेल के बारे में सोच समझ सकते हैं, सुन सकते हैं, बातचीत कर सकते हैं, वैसा ही एक पाठ पढ़ सकते हैं।
जी।
और जब दिन बेहतर होंगे तो हम आप सब बाहर जाकर खेलेंगे भी।
खेलेंगे भी।
तो ये कई कारण थे जिनकी वजह से इस पाठ का चयन किया गया।
जी। इसका चयन किया आपने। आ, सर अभी जैसे आपको मैं सुन रही थी तो आपने कहा साहित्य की विभिन्न विधाएँ जो हैं, तो उसमें अगर साक्षात्कार की बात की जाए, जैसे आपने कहा कि इसमें जो हम आज चर्चा करने वाले हैं वो साक्षात्कार से जुड़ा है, तो ये बाकी साहित्यिक विधाओं से किस प्रकार अलग है, वो थोड़ा मुझे बताएँ।
जी। जी। कृति, साक्षात्कार पहले ही मैंने चर्चा की आपसे कि मूल रूप से पत्रकारिता के क्षेत्र से आई हुई विधा है।
जी।
आप चाहें तो एक स्लाइड है आ, इस लैपटॉप में आप चला सकते हैं ताकि हमारे दर्शक भी उसको देख लें।
जी।
तो साक्षात्कार के बारे में सूचना इसमें दी गई है, लेकिन इंटरव्यू जो कि पत्रकारिता से जुड़ा हुआ है, जिसे हम कई बार भेंट वार्ता या साक्षात्कार भी कहते हैं, ये बाकी विधाओं से कई मायने में अलग है।
जी।
पहली बात तो यह कि यह प्रश्न उत्तर की शैली में होता है। तो प्रश्न उत्तर की शैली में होने की वजह से इसकी भाषा बहुत बोलचाल की भाषा होती है, सरल और सहज होती है। दूसरी बात ये कि इंटरव्यू में एक खास बात ये होती है, चूँकि जब आप इंटरव्यू ले रहे होते हैं तो कहीं ना कहीं से इस इंटरव्यू को लोगों तक पहुंचना होता है, तो आप उसमें प्रश्नों को इस तरह से रखते हैं कि एक निरंतरता भी रहे, रोचकता भी रहे और एक उत्सुकता भी अंत तक बनी रहे। तो ये भी इंटरव्यू की एक खासियत है।
जी।
साक्षात्कार की अन्य विधाओं की अपेक्षा मैं अपने विद्यार्थियों के लिए अगर कहूँ तो ये भी उपयोगिता है कि एक अलग तरह की विधा होने के कारण बच्चे एक अलग तरह की भाषा को सीखेंगे, संवाद शैली को सीखेंगे, कैसे अपने आप को कोई जब प्रश्न पूछे तो अभिव्यक्त करना है, इसको सीखेंगे।
जी।
और निश्चित रूप से यह उनके आगे के जीवन में जब वो नौकरियों के लिए आगे बढ़ेंगे, हमने अपने सबने इसको फेस किया है, सबने इसका सामना किया है, हमें इंटरव्यू देना होता है, बहुत सारे प्रश्न पूछे जाते हैं और उन प्रश्नों का जवाब देना होता है।
जी।
तो ये कौशल जो वो भाषा का अर्जित करेंगे इस विधा से, वो उनके लिए आगे तक जीवन में काम आएगा। अच्छा, किसी भी विधा को पढ़ना या पढ़ाना हो, यह बात हमें अवश्य ध्यान में रखना चाहिए। आ, मैं खास करके तमाम शिक्षकों और शिक्षिकाओं से ये बात कह रहा हूँ कि हमारा मूल उद्देश्य सिर्फ वो टेक्स्ट नहीं होता है। मैं जब यहाँ धनराज पिल्ले के बारे में बात कर रहा हूँ तो मेरा उद्देश्य ये नहीं है कि मैं आपको धनराज पिल्ले के बारे में जानकारी दूँ। धनराज पिल्ले की जगह सचिन तेंदुलकर भी हो सकते थे, महेंद्र सिंह धोनी भी हो सकते थे, मैरी कॉम भी हो सकती थी, कोई हो सकते थे जिन पर हम चर्चा कर सकते हैं। तो टेक्स्ट हमारा एक आधार होता है और उसको आधार बनाकर हम विद्यार्थियों में भाषा और साहित्य के अलग-अलग कौशलों को विकसित करते हैं, उनमें एक खास तरह के समझ को लाने की कोशिश करते हैं, उनके अंदर जिज्ञासा, कल्पना और प्रेरणा का भाव पैदा करना चाहते हैं, ताकि ऐसे ही अन्य पाठों को वो, आ, को वो जाकर पढ़ें, संग्रहित करें और अपने जीवन में जब कभी हो आवश्यकता तो उसका उपयोग भी करें।
जी सर।
जी, तो ये एक उद्देश्य होता है जो साक्षात्कार के माध्यम से हमारे विद्यार्थियों के समक्ष आता है। तो ये हमें ध्यान में अवश्य रखना चाहिए।
जी।
अब कृति, इन सारी चीज़ों के साथ जो सबसे महत्वपूर्ण बात होती है विद्यार्थियों के लिए भी और शिक्षकों और शिक्षिकाओं के लिए भी, कि कोई भी पाठ जब हमारे समक्ष आए तो हम उसको कक्षा में कैसे पढ़ाएं।
जी। जी।
और कैसे पढ़ें।
जी।
विद्यार्थियों के लिए अभी के समय में उसको वो कैसे पढ़ाएँ और शिक्षकों और शिक्षिकाओं के लिए कैसे पढ़ाएँ, या ऑनलाइन माध्यम का उपयोग करते हुए, मोबाइल का उपयोग करते हुए, सोशल मीडिया का उपयोग करते हुए या इस तरह के अन्य साधनों का उपयोग करते हुए उस पाठ को कैसे पढ़ा और पढ़ाया जाए।
पढ़ाया जाए। जी।
तो मैं इस संदर्भ में तमाम विद्यार्थियों और शिक्षकों और शिक्षिकाओं से कहना चाहूँगा कि किसी भी पाठ को पढ़ाने के तीन चरण होते हैं।
जी।
प्रथम चरण यह होता है जब आप अपने विद्यार्थियों से कहते हैं कि कल मैं इस पाठ पर या दो दिन बाद या तीन दिन बाद जब भी आप उनको बताते हैं, संघर्ष के कारण मैं तुनकमिजाज हो गया, इसको पढ़ेंगे। और साथ ही अपने विद्यार्थियों के लिए पहले से किए जाने वाले कुछ कार्य की सूची भी देते हैं या उन्हें बताते भी हैं कि आप इन सारी चीज़ों के बारे में जानकारी प्राप्त करके आएँ, ताकि उस पाठ को लेकर उनकी एक रोचकता बन जाए, उनमें एक जिज्ञासा पैदा हो जाए और कुछ आधारभूत जानकारी उनके पास हो जिसको कि वो पाठ के साथ जोड़कर आगे बढ़ा सकें। तो जैसे कि ये पाठ है संघर्ष के कारण मैं तुनकमिजाज हो गया, इस पाठ को पढ़ाने से पहले आप विद्यार्थियों से कह सकते हैं और विद्यार्थी खुद भी ये कार्य कर सकते हैं कि वो चाहें तो इंटरनेट के माध्यम से, चाहें तो अपने घर के बुजुर्गों से, चाहें तो अपने मित्रों से, साथियों से धनराज पिल्ले के बारे में या हॉकी के एक और बहुत बड़े खिलाड़ी हुए थे जिनका, जिन्हें कि हॉकी का जादूगर कहा जाता है।
जी।
आप जानती होंगी कि हॉकी के जादूगर कौन थे। तो ध्यानचंद के बारे में, तो आप ध्यानचंद और धनराज पिल्ले के बारे में जानकारी इकट्ठा करें और कुछ हॉकी खेलने के बारे में भी। एक तो ये कि बच्चों के मन में और अधिकांश लोगों के मन में इस देश में ये भ्रम है कि हमारा राष्ट्रीय खेल हॉकी है और अधिकांश लोग आपको ऐसे बोलते हुए मिल जाएंगे।
जी। जी।
और इसी से जुड़ी हुई दूसरी बात यह है, एक और भ्रम जो हिंदी भाषा को लेकर है कि हिंदी हमारी राष्ट्रभाषा है। ये दोनों सही नहीं है, ना तो हिंदी हमारी राष्ट्रभाषा है, ना हॉकी हमारा राष्ट्रीय खेल है। ये इतने प्रचलित हैं और इतने धड़ल्ले से लोग खेलते थे कभी एक ज़माने में, और हिंदी भाषा के साथ भी वही है कि इतनी प्रचलित भाषा और इतने लोग उसको बोलते हैं सहजता से कि हम मान बैठते हैं कि हॉकी हमारा राष्ट्रीय खेल है।
जी।
और एक ज़माना ऐसा भी था जब हम हॉकी में लगातार पदक भी जीत रहे थे।
जी।
उन्नीस सौ अट्ठासी आज़ादी के पहले की बात है ये कि 1928 से लेकर के 1956 तक हमने लगातार कई बार, लगभग छह बार स्वर्ण पदक जीते थे ओलंपिक में।
जी। जी।
तो इसलिए भारत के लोगों को ये लगता था कि ये हमारा ही खेल है और संभवतः इसीलिए हमने ये मान लिया है कि हॉकी हमारा राष्ट्रीय खेल है। पर जो भी हो, राष्ट्रीय खेल जैसा ही रहा है बहुत वर्षों तक। और अब कई और खेलों के आने के बाद हॉकी थोड़ा सा धूमिल ज़रूर हो गया है, क्रिकेट आगे बढ़ गया है, अन्य खेल आगे बढ़ गए हैं और क्रिकेट ने तो बहुत सारे खेलों को एक तरह से आप समझिए कि ढक लिया है।
हम्म हम्म। जी। जी।
एक ऐसा ऑरा बना लिया है उसने, एक ऐसा माहौल तैयार कर दिया है जिसमें दूसरे खेलों के लिए गुंजाइश कम बच गई है।
कम सी दिखती है। जी।
इसलिए भी आवश्यक है कि हम आप जैसे लोग हमारे हॉकी खेल की परंपरा और ऐसे ही अन्य खेलों की परंपरा के बारे में बात करें। ये बात मैं पूर्व ज्ञान के संदर्भ में कर रहा था। तो आवश्यक है कि हमारे विद्यार्थी ध्यानचंद के बारे में, धनराज पिल्ले के बारे में, हॉकी के बारे में थोड़ी सी जानकारी प्राप्त करके आएँ और तब कक्षा में हम इस पाठ को पढ़ाना प्रारंभ करें। ये एक उदाहरण मैंने आपके समक्ष रखा है। अब जैसे ही आप बच्चों को कुछ गतिविधि देंगे, वो करके आएँगे और कक्षा में जब पढ़ाने की बारी आएगी तो आम तौर पर हम करते हैं कि क्लासरूम में उसको कैसे पढ़ा जाए।
जी।
तो यह एक साक्षात्कार है, तो आवश्यक है कि एक बार कक्षा में इसका पाठ अवश्य हो। और चूँकि इसमें एक साक्षात्कार लेने वाला है और दूसरा साक्षात्कार देने वाला, तो हम आ, अपने विद्यार्थियों को ही कह सकते हैं।
देने वाला है।
और अगर आज के माहौल में कक्षा उपलब्ध नहीं है तो घर पर ये कार्य कर सकते हैं, बारी बारी से भूमिका बदल कर ये कार्य कर सकते हैं, चाहें तो ऑडियो वीडियो के माध्यम से रिकॉर्ड करके ये कार्य कर सकते हैं।
आजकल तो विभिन्न डिजिटल माध्यम है बच्चों के पास सर, रिकॉर्ड करने के, साक्षात्कार लेने के, घर में बड़ों के, दादा दादी जो भी हो, आप उनके साथ ये सब कर सकते हैं, उनकी पुरानी बातें पूछ सकते हैं उनसे।
आ, जी। जी जी जी। जी।
जी।
बिल्कुल बिल्कुल आपने सही बात कही।
जी।
तो इन माध्यमों का उपयोग करते हुए आप आ, उस साक्षात्कार को पढ़ सकते हैं कि कोई एक व्यक्ति प्रश्न पूछे और दूसरा ऐसे एक्ट करे जैसे वो मशहूर खिलाड़ी हो और उसका जवाब दे।
जी। दे, जी।
तो इससे शायद बात उनके समझ में ज़्यादा आएगी और जब अपने ही बीच से कोई मशहूर बनता है तो उसको सुनने में ज़्यादा आनंद आता है।
जी सर।
आप खुद को मशहूर मान लें तो अपनी सारी बात अच्छी लगने लगेगी।
हम्म हम्म हम्म।
तो इस तरह से कोई इंटरव्यू लेगा और आप उसको कक्षा में भी और अभी के जो अभी की जो स्थिति है उस स्थिति में भी पढ़ और पढ़ा सकते हैं।
सकते हैं, जी। जी।
अब जो बात अगली आती है कि इससे जुड़ी हुई कुछ गतिविधियाँ।
मान लीजिए आपने पाठ पढ़ लिया, पढ़ा लिया, पढ़ने के दौरान विद्यार्थियों के मन में तमाम तरह के सवाल आए होंगे, तमाम तरह की बातें आई होंगी। उन तमाम बातों को, जिज्ञासाओं को, कल्पनाओं को आप चाहें तो बीच में भी एड्रेस कर सकते हैं, विद्यार्थियों से बातचीत कर सकते हैं, चाहें तो बाद में भी गतिविधि के माध्यम से उन जिज्ञासाओं और कल्पनाओं को आप जगह दे सकते हैं। और पहले भी मैं यही कह रहा था कि देखिए, भाषा पढ़ाने का जो मूल उद्देश्य है, कोई भी टेक्स्ट पढ़ाने का जो मूल उद्देश्य है, विद्यार्थियों को शामिल करना, इंगेज करना जिसको आप कहते हैं।
जी।
आप भाषा सिखाना चाहते हैं और भाषा और साहित्य के माध्यम से बाकी और चीज़ों से भी उनको जोड़ना चाहते हैं, तो आवश्यक है कि आप उनको बोलने का अवसर दें। और ये तब प्राप्त होगा जब आप अलग-अलग तरह की गतिविधियों के माध्यम से उनको शामिल करेंगे, उनको इंगेज करेंगे। भाषा सीखने का यही तरीका है। आप अगर उनको अवसर नहीं देंगे, आप उनको मौका नहीं देंगे, तो शायद वो भाषा कम सीखे। बोलने के कौशल कैसे विकसित होंगे जब तक वो बोलेगा नहीं?
जी।
लिखने का कौशल तभी विकसित होगा जब वो लिखेगा।
लिखेगा। जी।
और साक्षात्कार ऐसी विधा है जिसमें आप उन्हें ऐसी गतिविधियां दे सकते हैं। जैसे कि दो तीन तरह की गतिविधि का उल्लेख मैं यहाँ करता हूँ। पहली गतिविधि तो आप यही उनको दे सकते हैं कि महेंद्र सिंह धोनी, जिन पर फिल्म भी बन गई है धोनी, मिल्खा सिंह, इन पर भी फिल्म बन चुकी है भाग मिल भाग मिल्खा भाग।
फ़िल्म बन चुकी है।
तो इस तरह की जानकारी या मैरी कॉम के ऊपर, सचिन तेंदुलकर के बारे में जानकारी प्राप्त करें और जानकारी प्राप्त करके इस इंटरव्यू को सामने रखते हुए विद्यार्थी ये करें कि कुछ प्रश्नों को डिज़ाइन करें जिसमें कि वो उनसे जिन बातों को निकलवाना चाहते हैं, जिन बातों को सामने लाना चाहते हैं, वो प्रश्न ऐसे हों कि उनको वो संबोधित करें, उनको वो एड्रेस करें।
जी।
अब अगर ऐसी स्थिति नहीं संभव है तो दूसरी स्थिति ये हो सकती है कि दो लोगों के मध्य हो, जैसा कि मैं पहले कह रहा था कि प्रश्न डिज़ाइन करें विद्यार्थी खुद ही पढ़कर और दूसरे को एक मशहूर व्यक्ति बना करके उनसे साक्षात्कार लेने की कोशिश करें उन्हीं प्रश्नों के आधार पर।
जी। जी।
तीसरी स्थिति ये हो सकती है कि खुद को ही मशहूर व्यक्ति मान लें, और हो भी सकते हैं, किसने देखा है कौन कब मशहूर हो जाए।
जी।
तो अपने आप को मशहूर मानते हुए ये एक आनंद का क्षण भी होगा। आप कुछ प्रश्न तैयार करें और उन प्रश्नों का जवाब दें, उसको रिकॉर्ड करें, रिकॉर्ड करके समूह में साझा करें, लिख कर साझा करें डायरी के रूप में जब भी स्थिति अच्छी हो।
जी।
चाहें तो अपने घर के ही किसी सदस्य को बोलें कि वो प्रश्न आपसे पूछें और आप एक मशहूर व्यक्ति की तरह जवाब दें और देखें कि कैसा लगता है मशहूर मशहूर बनकर।
हम्म हम्म। बहुत मज़ेदार रहेगा। जी जी, बहुत अच्छा रहेगा। जी।
तो उसमें कई तरह के कौशल विकसित होंगे, बोलने का, प्रश्न लिखने का और तमाम रचने का।
बिल्कुल सर। लिखने का, प्रश्न पूछने का, जवाब देने का। जी।
और सबसे बड़ी बात यह है कि अगर वो इसमें शामिल होता है, अगर वो इसमें इन्वॉल्व होता है, तो उसकी एक समझ विकसित होगी जो हर तरह के कौशल के लिए आवश्यक है।
जी। आवश्यक है। जी।
और जीवन के हर क्षण, हर पल जब कहीं वो ऑफिस में काम करेगा, आगे चलकर नौकरी करेगा, वहाँ भी वो इसके काम आएगा।
आएगा। जी जी सर।
जी कृति जी,
तो सर अब क्योंकि बार-बार मैं तो टाइटल पर ही आती हूँ कि जो संघर्ष के कारण मैं तुनक मिजाज हो गया, तो आप क्या आप इस बात से सहमत हैं सर? क्या व्यक्ति सच में संघर्ष के कारण तुनक मिजाजी हो, हो जाता है?
देखिए मैं तो तुनक मिजाज नहीं हूँ अभी, संघर्ष मैंने भी अपने जीवन में किया है, आपने आपने भी किया होगा।
<laughs> संघर्ष तो सभी अपने अपने जीवन का सर सब कर रहे हैं। जी, अपने हिस्से का संघर्ष व्यक्ति कर ही रहा है हर कोई,
आवश्यक नहीं है कि
पर मेरा ध्यान केंद्रित बार-बार उस तुनक मिजाजी पे ही जाता है, उसके बारे में मुझे थोड़ा सा बताएं।
जी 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 शब्द बहुत रोचक है, तुनुक मिजाज, ये शब्द अपने आप में रोचक है और हमारा ध्यान आकर्षित करता है।
जी। जी। जी।
इस पर मैं बाद में बात करूंगा, जब भाषा की बात होगी, व्याकरण की बात होगी, तब मैं तुनक मिजाज शब्द पर आपसे बात करूंगा।
जी। जी।
पर हर व्यक्ति संघर्ष के कारण तुनक मिजाज हो जाए ये आवश्यक नहीं है। संघर्ष का असर अलग-अलग व्यक्तियों पर अलग-अलग तरीके से पड़ सकता है।
जी।
आप दूसरे खिलाड़ी को देख सकते हैं, महेंद्र सिंह धोनी को, उन्होंने भी जीवन में काफ़ी संघर्ष किया, लेकिन उनको कैप्टन कूल माना जाता है, तुनक मिजाज नहीं माना जाता है।
जी। जी।
इसका मतलब ये नहीं कि उन पर कोई असर नहीं हुआ।
जी।
संघर्ष के दोनों असर होते हैं। अगर आप संघर्ष नहीं करेंगे तो अपने जीवन में आगे नहीं बढ़ सकते हैं।
जी।
अगर आपको एक बेहतर इंसान बनना है, हर परिस्थिति में चुनौती को स्वीकार करने के लायक बनना है, तो निश्चित रूप से संघर्ष से होकर ही आपको गुजरना होगा। जीवन में अगर आपको सब कुछ अच्छा अच्छा मिलता रहे तो आप बहुत सारे कौशल को सीखने से वंचित रह जाएंगे। बहुत मशहूर है कि अकबर को उसके पिता ने रेगिस्तान में ले जाकर छोड़ दिया।
जी।
सारी सुख सुविधाओं के बावजूद, राज प्रसाधन होने के बावजूद, सारी सुख सुविधाएं वो देने के बजाय छोड़ा कहाँ? रेगिस्तान।
रेगिस्तान में।
ताकि रेगिस्तान की कठिन परिस्थिति में पककर, रेगिस्तान की कठिन परिस्थिति में तप कर वो स्किल, वो कौशल सीखे जो एक राजा के लिए आवश्यक है, जो अपने आगामी आने वाले जीवन में उसको चाहिए होगा। तो संघर्ष का एक असर तो ये होता है कि आपके कौशल विकसित होते हैं, लेकिन लगातार संघर्ष करने से कुछ बगली प्रभाव भी होते हैं, साइड इफेक्ट्स भी होते हैं।
राइट। जी।
तो कोई तुनक मिजाज हो जाता है, किसी में कोई दोहरी प्रवृत्ति आ जाती, किसी और प्रवृत्ति आ जाती है, कोई अपने मन में वो बात छुपा कर रखता है जो लंबे समय में किसी दूसरे रूप में अभिव्यक्त होता है।
जी।
तो आवश्यक नहीं है कि धनराज पिल्ले तुनक मिजाज हो गए। वो कहते हैं कि मैं तो बड़ा सीधा साधा इंसान हूँ, जो मेरे मन में बात आती है वो मैं कह देता हूँ।
कह देता हूँ।
क्योंकि मैं बचपन से बहुत संघर्ष किया हूँ, उनके पास स्टिक नहीं हुआ करता था खेलने के लिए, गेंद नहीं हुआ करता था।
जी।
तो जिस व्यक्ति अच्छा ये कुछ रोचक बातें मैं इनके बारे में आपको बता दूँ तो इससे आपको पता लगेगा कि तुनुक मिजाज होने के पीछे जी जी जी।
जी। जी। मैं अगला आपसे वही जानने वाली थी, थोड़ा सा हमें जो साक्षात्कार जो है वो इंटरव्यू साक्षात्कार उसके बारे में भी हमें बताएँ ताकि स्टूडेंट्स हमारे छात्र जान सकें, उसके बाद हमें थोड़ा सा रोचक बातें उनके बारे में भी बताएँ।
जी जी। देखिए विनीता पांडे ने ये साक्षात्कार लिया है और एक लंबा साक्षात्कार था ये।
जी।
इस साक्षात्कार का एक छोटा सा उपयोगी अंश विद्यार्थियों की आवश्यकता के अनुसार यहाँ पर लगाया गया है।
जी।
तो ये एक संपादित अंश है, इसमें बहुत सारे और प्रश्न रहे होंगे। तो एक तो ये, दूसरी बात ये कि धनराज पिल्ले के बारे में जो जानकारी साक्षात्कार में नहीं है और जिसके बारे में जानना चाहिए, थोड़ी बहुत जानकारी रखनी चाहिए, वो ये कि धनराज पिल्ले अपने भाइयों में, चार भाइयों में सबसे छोटे थे और सबसे छोटे थे और एक गरीब परिवार में पैदा हुए थे। माता-पिता उनके तमिल थे, लेकिन आकर वो रोजगार के लिए पुणे में बस गए थे और पूना में खड़की नामक एक जगह में ग्राउंड्समैन का कार्य किया करते थे उनके पिता। और उसी दौरान आ, उनके मन में हॉकी खेलने की बात पैदा हुई, क्योंकि उनके बाकी भाई भी हॉकी खेलने की ओर जाते थे, हॉकी खेला करते थे और वो शहर हॉकी खेलने के लिए भी खड़की शहर जाना जाता था। ध्यानचंद का भी उस शहर से संबंध बनता है, जो कि हॉकी के जादूगर हैं। अब चार भाइयों में सबसे छोटे थे, गरीब परिवार में पैदा हुए थे, तो जैसी कि गरीब परिवार में लोगों की इच्छा होती है, इनका नाम रख दिया धनराज।
धनराज।
बड़ा होकर ये धन लेकर आएगा और राज करेगा।
जी।
और देखिए ये नाम ऐसा सार्थक हुआ कि आगे चलकर इनके पास शोहरत, धन सब आया। हालांकि आजकल के क्रिकेट खिलाड़ियों की तरह नहीं आया, पर इतना धन अवश्य आया कि अपने नाम को वो सार्थक कर सकें।
जी। जी।
तो धनराज उस परिवार में पैदा हुए, इनके पास हॉकी स्टिक भी नहीं हुआ करता था। ये मैदान के बाहर खड़ा होकर इंतजार करते थे कि बाकी बच्चे, बाकी जो खिलाड़ी है जब खेल लेंगे और इन्हें देंगे अपनी हॉकी तब ये खेलेंगे। और तब ये इंतज़ार करते रहते थे अपनी बारी का, और जब इनकी बारी आती थी तब ये हॉकी खेलते थे। और इनको बहुत बाद में चलकर अपनी हॉकी मिली, जब इनके बड़े भाई रमेश का चयन आगे राष्ट्रीय टीम में हो गया खेलने के लिए, मुंबई गए, तो बड़े भाई ने अपना जो स्टिक था वो इनको दे दिया कि ये लो अब तुम्हारा है। और उन्होंने बोला कि वो पुराना अवश्य था, लेकिन मुझे इतना अच्छा लगा कि मुझे ऐसा लग रहा था मानो जीवन में मुझे कुछ अनूठी चीज़ मिल, मिल, मिल गई हो।
चीज़ वस्तु मिली है। जी जी समझ सकती
और जिन लोगों को सब कुछ मिलता रहता हमेशा बचपन से, वो इस भाव को शायद महसूस न कर पाए, लेकिन जिन्होंने संघर्ष किया है एक एक चीज़ के लिए, उनको इस बात की कीमत समझ में आएगी।
हूँ। जी। जी। जी सर।
तो ऐसे थे धनराज पिल्ले। अब चयन के लिए लगातार उनके बड़े भाई और उनकी माँ उनको लगातार प्रेरित करती थी। इसीलिए इसमें आप देखेंगे स्लाइड में उनके माँ के बारे में भी एक बात कहीं आई है। तो ये अलग तरह के व्यक्ति थे जो आपको हर भाव से गुजार सकते हैं, आपको हंसा भी सकते हैं, रुला भी सकते हैं, विस्मय भी में भी डाल सकते हैं, कभी ऐसी तुनक मिजाजी में बात कर सकते हैं जो आपको लगे ये व्यक्ति कैसी बात कर रहा है। लेकिन ये सारी बातें इसलिए हैं कि वो एकदम ज़मीन से उठकर संघर्ष करते हुए, अपने माँ बाप के अरमानों को साथ में लेते हुए, सफल असफल होते हुए राष्ट्रीय टीम में शामिल हुए और वो शोहरत हासिल की। और एक दिन ऐसा भी आया कि वो जाकर राष्ट्रपति के बगल में बैठे और पद्मश्री जैसा पुरस्कार और राजीव खेल रत्न जैसा पुरस्कार भी उन्होंने प्राप्त किया। लेकिन इस क्रम में जो बातें बहुत सारी आईं उसके कारण वो तुनक मिजाजी भी उनको गिफ्ट में मिला। तो इसलिए वो कैची होने के कारण, आकर्षक होने के कारण और संघर्ष को सामने लाने के भाव से शायद शीर्षक रखा गया है, संघर्ष के कारण मैं तुनक मिजाज हो गया।
जी।
कृति जी, तो इन सारी बातों को आप ध्यान में रखेंगे तो शायद इस पाठ को भी बेहतर समझ पाएँगे और धनराज पिल्ले को भी।
जी। जी। थोड़ा सा मुझे ये बताएँ आप, जैसे मैं पढ़ रही हूँ उनके बारे में, ये साक्षात्कार के बारे में ही उनका जो पारिवारिक संबंध थे उनकी माताजी से हो या परिवार के बारे में इसमें कुछ और चर्चा हुई है क्या?
तो जी जी।
जी।
आ, पाठ में परिवार के बारे में बस इतनी चर्चा है कि उनको अपने माँ से बहुत लगाव था और चाहे राष्ट्रीय खेल में जाएं या अंतर्राष्ट्रीय खेल में, वो अपनी माँ को फ़ोन रोज़ ज़रूर किया करते थे।
जी। जी।
और जब इन्हें शोहरत हासिल हुआ तो माँ की सीख याद आई और उन्होंने माँ को याद करते हुए कहा भी कि मेरी माँ ने मुझे सिखाया कि शोहरत मिलने पर भी विनम्रता के साथ उसको कैसे संजो कर रखा जाए। बहुत
विनम्रता के साथ अपनी प्रसिद्धि, अपनी शोहरत को कैसे,
जी जी, कैसे संजो कर रखा जाए, कैसे संभाल कर रखा, नहीं तो थोड़ी सी शोहरत मिलते ही लोग क्या-क्या नहीं करने लग जाते हैं।
बड़ी अनूठी बात, बड़ी अनोखी बात सर। जी। बिल्कुल सही बात जी।
और शोहरत और पैसा आने के बावजूद पूरी विनम्रता के साथ उसको संभाल कर रखना बड़ी बात होती है। और ये सीख उन्हें बचपन से ही अपनी माँ से मिली थी और ये प्रेरणा भी।
सर मैं चाहूँगी आप हमारे छात्रों को, हमारे दर्शकों को इस बात को थोड़ा सा और अच्छे से समझाएं कि विनम्रता के साथ कैसे शोहरत संभाली जाए।
जी।
जी, क्या तात्पर्य था उनकी माँ का? जी।
देखिए, वो जिस जीवन को देखकर आगे आए थे और उनकी माँ जैसा जीवन जी रही थी तो जीवन की सच्चाई, कठिनाई, संघर्ष सबको वो समझती थी। और वो यह भी देखती थी कि लोग दूसरे के साथ कैसा व्यवहार करते हैं तो उनको कभी ये अच्छा नहीं लगता। जिसने अपने जीवन में संघर्ष किया हो, शायद उसको ये अच्छा न लगे। अपवाद कई हो सकते हैं, लोग ऐसे भी होते हैं कि खुद संघर्ष से गुजरने के बावजूद जैसे ही प्रसिद्धि मिलती है तो अलग तरह से व्यवहार करते हैं।
जी।
लेकिन कोई भी संजीदा व्यक्ति जिसने उस कष्ट को झेला है, जो उस दुख से गुजरा है, वो दूसरे किसी को कष्ट और दुख में देखकर वैसी भावना महसूस करेगा। इसलिए जब प्रसिद्धि और शोहरत मिले तो विनम्रता के साथ उसको संभालना चाहिए। जब आप विनम्र होकर उसको नहीं संभालेंगे और उसको ऐसे आप सामने लाएँगे जैसे आपने विजय प्राप्त कर लिया हो, जैसे आप बहुत बड़े व्यक्ति हों, तो निश्चित रूप से वो बहुत दिन तक बरकरार नहीं रहेगा। वो कोई भी शोहरत, कोई भी धन, कोई भी यश स्थायी नहीं होता है। चाहे राजा ही क्यों ना हो, एक दिन उसकी, उसके राजकाज में भी उसकी राजसी भी चली जाती है। इसलिए कितना भी बड़ा शोहरत हो, आप अपनी निरंतरता बनाए रखें। ज़मीन के व्यक्ति हैं तो ज़मीन से जुड़े रहें। अगर उड़ेंगे तो कभी अगर ज़मीन पर गिर पड़े तो बहुत बड़ी दुर्घटना होगी। तो शोहरत लीजिए, प्रसिद्धि लीजिए, ज़मीन पर बने रहिए विनम्रता के साथ। कहते हैं ना कि जो झुका होता है वो टूटता नहीं है, और जो तनकर खड़ा होता है, प्रसिद्धि में ऐसे तनकर खड़ा हो गया जैसे वही सब कुछ हो, तो जल्द ही वो टूट जाता है। जी।
फलों से लदे जो वृक्ष होते हैं सर, वो झुके ही रहते हैं। ठीक बात है आपकी।
जी जी।
तो धनराज जी की जो सफलता थी तो उससे अ, कुछ प्रभाव पड़ा क्या उनके जीवन पर, माता जी के या पारिवारिक लोगों के?
अ, थोड़ा बहुत बदलाव उनके जीवन में अवश्य आया, लेकिन धनराज ऐसे व्यक्ति थे जिनको शोहरत के साथ साथ पैसा बहुत नहीं मिला।
जी।
लोगों को शोहरत आम तौर पर आजकल के जो खेल हैं वो शोहरत के साथ पैसा लेकर आते हैं, तो शोहरत के साथ उन्हें पैसा मिला पर बहुत सीमित, और इसलिए वो राष्ट्रीय टीम में शामिल हो जाने के बावजूद भी, राष्ट्रीय खिलाड़ी हो जाने के बावजूद भी मुंबई में लोकल ट्रेन से चला करते थे।
जी, ये भी आवश्यक बात है जानने वाली। जी। जी।
तो एक दिन ऐसा हुआ कि लोकल ट्रेन से चलते हुए किसी पत्रकार ने उनका फोटो खींच लिया और अगले दिन अखबार में लगा दिया कि अब भी देखिए धनराज पिल्ले अब भी लोकल ट्रेन में चलते हैं, और ये एक बड़ा विषय बन गया।
हम्म।
तब धनराज पिल्ले को जाकर महसूस हुआ कि शायद उन्हें ऐसे सफ़र से बचना चाहिए, और तब उनके एम्प्लॉयर ने जहां वो नौकरी करते थे एक गाड़ी दी। वो लिखते हैं कि टैक्सी का पैसा तो उनके पास था नहीं कि टैक्सी से चलते, तो जब गाड़ी मिली तो उन्होंने लोकल ट्रेन को छोड़ा और गाड़ी और उससे चलने लग गए, और बाद में एक गाड़ी भी खरीदी, उसकी भी चर्चा वो करते हैं।
इस साक्षात्कार के बीच में ही करेंगे वो चर्चा?
उन
गाड़ी जो खरीदी और वो सब?
नहीं नहीं मतलब वो साक्षात्कार में इस बात की चर्चा है कि धनराज पिल्ले ने एक गाड़ी खरीदी।
जी।
वो बोलते हैं मैं एक फोर्ड गाड़ी मैंने खरीद ली और तब आगे चलकर वो मैं हमारे काम आता रहा।
खरीदी जी। जी।
लोग कई गाड़ी खरीदते हैं, उन्होंने एक गाड़ी की चर्चा की। इसी तरह उन्होंने कहा कि जब मेरे पास कुछ पैसे आ गए तो परिवार के लिए मैंने एक मकान ले लिया सबसे पहले, ताकि सब लोग एक साथ रह सकें।
जी।
तो ये भी देखिए एक सीखने वाली बात है कि लोगों के पास पैसा आता है तो व्यक्तिगत जीवन हावी हो जाता है। तब भी उन्होंने अपने माँ बाप और अपने परिवार के बारे में सोचा और एक छोटा सा मकान जिसमें शायद ही गुजारा हो, उन्होंने कहा कि मैंने ले लिया पैसे बचा करके, और उसमें सब लोग रहते थे। तो ये भी एक सीखने वाली बात, एक समझने वाली बात है धनराज पिल्ले के संदर्भ में।
जी। जी।
अब इस पाठ के साथ कुछ भाषा की बातें भी जुड़ी हुई हैं जिनकी ओर भी कृति हमें ध्यान अवश्य देना चाहिए।
जी।
आप किसी पाठ को पढ़ रहे हैं या पढ़ा रहे हैं, मैं उदाहरण तुनुक मिजाज शब्द से ही लेता हूँ। तुनुक मिजाज में देखिए दो शब्द हैं। मिजाज का मतलब तो सब लोग जानते ही हैं कि हमारा मन एक तरह से आप समझें कि कैसा है, वो मिजाज है। और तुनुक, तुनुक शब्द को अगर आप समझना चाहते हैं तो इसको आप क्षणिक शब्द से समझिए। क्षणिक का मतलब पल भर के लिए। अब क्षणिक, तनिक, तुनुक ये सब एक जैसे शब्द हैं जिनका संबंध क्षणिक से जाकर बैठता है।
जी।
तुनुक का मतलब भी होता है कम समय में, तनिक थोड़ी देर में, एक पल में। तो तनिक का मतलब भी वही होता है और क्षणिक का मतलब भी वही होता है। तो क्षणिक से जुड़े ही ये दोनों तीनों शब्द हैं। वैसे ही बादल जैसे एक शब्द है, तो उसके लिए लोग बादर, बदरा, बदरिया ऐसे कई शब्दों का उपयोग करते हैं। तो मूल शब्द से जुड़े हुए कई शब्द होते हैं, हस्त से हाथ, है ना।
जी।
तो इस तरह के तमाम शब्दों की ओर विद्यार्थियों का ध्यान अवश्य आकृष्ट करना चाहिए और पढ़ते हुए भी विद्यार्थियों को यह देखना चाहिए कि इन शब्दों का कैसा प्रयोग इस पाठ में हो रहा है।
जी।
दूसरी बात ये कि अक्सर हम ये कहते हैं कि व्याकरण को हमेशा संदर्भ में पढ़ा और पढ़ाना चाहिए। शब्दों का अर्थ भी संदर्भ में ही स्पष्ट होता है। अगर आगे पीछे का संदर्भ ना हो तो उस शब्द का अर्थ स्पष्ट करना मुश्किल है। लेकिन किसी शब्द को आप नहीं जानते हैं और आगे पीछे का संदर्भ स्पष्ट हो तो आप उस शब्द का अर्थ समझ लेंगे।
जी।
जैसे मान लीजिए एक शब्द है कर, मैं आपसे ये कहूँ कि इस साल आपने कितना कर दिया, तो आप समझ लेंगे कि टैक्स है।
जी। टैक्स की बात है जी।
और मैं अगर ये कहूँ कि कृति जी आपके कर में क्या है, तो कर,
मैं समझूँगी कि मेरे हाथ में क्या है।
हाँ, तो आप कहेंगे कि पेन है, कलम है, पैड है।
जी। जी।
तो जब तक संदर्भ स्पष्ट ना हो, शब्दों का अर्थ स्पष्ट, इसी तरह से जब तक संदर्भ ना हो, कितना भी आप संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, क्रिया, अव्यय रटवा लें, बच्चों की समझ का वो हिस्सा नहीं बनने वाला है।
जी। <laughs> जी। हम्म, नहीं बन पाएगा। सर, क्योंकि समय की सीमा है, तो जाते-जाते एक छोटा-सा सवाल आपसे जानना चाहती हूँ, क्योंकि हम हमारा जो साक्षात्कार जिसकी हमने यहाँ बात की, वो कहीं न कहीं खेल से ही जुड़े अ, बात का था।
जैसे जी
तो क्या ऐसी जो भाषा जो खेल में ब अ, मतलब अ, यू कही जा रही है, तो ऐसी भाषा से भी बच्चे की भाषा विकसित हो सकती है? थोड़ा-सा मुझे बताएँ इस बारे में।
बिल बिल्कुल बिल्कुल। देखिए, हर खेल की अपनी भाषा होती है, ये समझिए, और खेल खेल में भाषा सीखते भी हैं।
जी।
सबसे बेहतरीन तरीके से भाषा खेल खेल में सीखी जाती है और हर खेल की अपनी भाषा होती है।
<laughs> जी। जी।
जैसे क्रिकेट खेलने वाला अगर कोई व्यक्ति हो, कोई विद्यार्थी हो, तो वो bat, ball, pad, helmet, slip, cut, hook, googly googly, इस तरह की शब्दावली होगी।
उनकी शब्दावली इस तरीके की होंगी। जी। जी।
इसी तरह से फुटबॉल की अलग शब्दावली है, हॉकी की अलग शब्दावली है।
अलग शब्दावली है, जी।
तो जितने खेल आप खेलते हैं उतने तरह की भाषा को आप सीखते हैं। तो खेल एक अच्छा जरिया है भाषा सीखने के लिए, भाषा विकसित करने के लिए।
विकसित करने का, छोटे बच्चों की भाषा विकसित करने का। जी।
आपने निश्चित रूप से ये कहा कि समय कम है, तो एक दो मिनट में मैं अपनी बात अब ख़त्म करता हूँ।
जी, जी।
तो एक तो ये कि खेल के माध्यम से हम भाषा सीख सकते हैं, खेल खेल में भी भाषा सीख सकते हैं, और हर डिसिप्लिन की अपनी भाषा होती है। खेल ही नहीं, अर्थव्यवस्था की भी अपनी भाषा है, भूगोल की भी अपनी भाषा है।
जी सर।
तो बच्चे जितने तरह के अनुशासनों से एक्सपोज होते हैं, गुजरते हैं, उतनी अच्छी भाषा वो सीखते हैं।
जी।
मैं वापस थोड़ा व्याकरण वाली बात पर आना चाहूँगा कि जब इस पाठ को पढ़ें और पढ़ाएं तो आप धनराज पिल्ले अपने आप में क्या है, बच्चों से कि धनराज भाई है एक नाम, तो नाम को क्या कहते हैं, देखो यही संज्ञा है।
जी।
मैं जब धनराज ये कहते हैं कि मैं संघर्ष के कारण तुनकमिजाज हो गया, तो यहाँ पर मैं शब्द क्या है? अब उस विद्यार्थी के सामने मैं शब्द उपलब्ध है, वाक्य को भी देख रहा है, वो पढ़ रहा है, आप वहीं उसको समझा सकते हैं कि देखो यही तो सर्वनाम है।
ये संज्ञा है, ये सर्वनाम है, ये विशेषण है।
अब ये सारे शब्द दुबले पतले हैं, छोटे कदकाठी के हैं, तेज तर्रार हैं, ये सब धनराज पिल्ले की विशेषताओं को सामने ला रहे तो ये विशेषताओं विशेषण है।
जी, बिल्कुल। जी। जी। विशेषताएँ हैं, विशेषण हो गए। विशेषण हो गए, जी।
तो अब अलग से आपको परिभाषा रटवाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, इस पाठ को पढ़ाते हुए ही आप उनको व्याकरण के तमाम हिस्से भी सिखा सकते हैं, संज्ञा, सर्वनाम, क्रिया या कोई नई बात, भाषा की बात, शब्द की बात भी, क्योंकि संदर्भ सामने है और संदर्भ में ही शब्दों के मायने और व्याकरण के सिद्धांत स्पष्ट होते हैं और समझ का हिस्सा बनते हैं।
आवश्यकता नहीं होगी।
हमारा जोर हमेशा इस बात पर रहता है कि कोई भी पाठ सिर्फ प्रश्न उत्तर तक सीमित न रहे, उसमें उसके दौरान की जाने वाले असेसमेंट उसके सीखने की प्रक्रिया का अनिवार्य हिस्सा बने और वो उसकी समझ का भी हिस्सा बने। और अगर उसकी समझ विकसित हो जाती है तो समझिए उस पाठ को पढ़ने और पढ़ाने में हम सब सफल रहे।
जी। सर, आज इस साक्षात्कार के बारे में जितनी आसान भाषा में आपने बच्चों को समझाया, मुझे लगता है हमारे छात्रों को बहुत अच्छे से समझ आया होगा ये विषय। तो आपका, आपने समय निकाला, छात्रों को समय दिया, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद, आभार।
जी। धन्यवाद कृति जी और दर्शकों के प्रति भी आभार और धन्यवाद।
और आप साथियों कहीं ना जाएँ, हमारे साथ यूँ ही बने रहें, जैसे कि किशोर मंच आपके लिए इतने ज्ञानवर्धक कार्यक्रम लेकर आता रहता है। अगला जो कार्यक्रम रहेगा वो हम ग्यारहवीं कक्षा के लिए हिंदी भाषा की ही बात की जाएगी। कहानी का नाम रहेगा रंगे राघव की कहानी गूँगे। तो आप कहीं ना जाएँ, हमारे साथ यूँ ही बने रहें। अभी आते हैं एक छोटे से अंतराल के बाद। नमस्कार।
नमस्कार।